Hello my dear students, स्वागत है आप सभी का Singhkori Education के यूट्यूब चैनल पर। Myself Niranjan Lotan, your chemistry faculty to boost up your upcoming exam preparation. तो स्टूडेंट्स, आज हम शुरू करने वाले हैं one of the most demanding and one of the most difficult topics of your entire class twelfth chemistry book, that is the P-Block Elements. अगर हम बात करें P-Block Elements के वेटेज की इन आवर CBSE बोर्ड, तो हर साल CBSE board P-Block Element से फाइव टू सिक्स मार्क्स के क्वेश्चन पूछता रहा है। कितने मार्क्स के question student? Five to six marks. But जैसा कि आप सभी को पता है, इस बार आपका एक चैप्टर रिड्यूस कर दिया है आपके इनऑर्गेनिक से, तो मोस्ट प्रोबेबली इस बार बोर्ड एट मार्क्स के क्वेश्चन पूछ सकता है आपके चैप्टर नंबर सेवन से, जो कि है P-Block Elements. कितने मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं स्टूडेंट्स? एट मार्क्स के। तो एट मार्क्स बहुत ही अच्छा वेटेज है और आप बहुत इजीली स्कोर कर सकते हैं इस चैप्टर में, अगर आपने टाइम टू टाइम अपने शॉर्ट नोट्स बनाए और टाइम टू टाइम उन शॉर्ट नोट्स का रिवाइज किया है। बस आपको उतना ही करना है जो आपको क्लास में बताया जा रहा है या जो क्वेश्चंस हैं, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, वो साथ साथ करते रहिए और आप easily eight out of eight marks gain कर पाएंगे इस टॉपिक में। तो स्टूडेंट्स, स्टार्ट करते हैं हम हमारा chapter the P-Block Elements. इस चैप्टर को शुरू करने से पहले मैं आपको कुछ की कंसेप्ट बताना चाहूँगा जो आप क्लास इलेवेंथ में सीख चुके हैं, बिकॉज इसका कुछ पोर्शन है जो आप क्लास इलेवेंथ में पढ़ चुके हैं पी ब्लॉक का, वो अब हमें नहीं पढ़ना है। तो वहाँ आपको बेसिक्स बहुत अच्छे से बता दिया गया था, आपको क्लियर करवा दिया गया था कि कै-, कैसे ट्रेंडिंग होती है एटॉमिक रेडियस की, Electronegativity की, या फिर कैसे हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं, या फिर क्या होता है ऑफबाउ प्रिंसिपल। ये चीज़ें आपको काफ़ी अच्छे से बताई थी। तो अब मैं वो की कंसेप्ट आपको बताने वाला हूँ जो आपके ट्वेल्थ बोर्ड के पी ब्लॉक के एनालिसिस को पढ़ने के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, जिससे आ, जिन कंसेप्ट को पढ़ के आप पी ब्लॉक वाले चैप्टर को ज़्यादा अच्छे से समझ पाएंगे। मैं उन की कंसेप्ट का एक क्विकली रिवीजन दे देता हूँ ताकि आप बहुत अच्छे से चैप्टर को पढ़ सकें और आपको सिर्फ रटना ना पड़े, आपको चीज़ें समझ भी आए कि क्यों चीज़ें कैसे हो रही हैं, क्यों एटॉमिक रेडियस डिक्रीज हो रही है या फिर क्यों Electronegativity डिक्रीज हो रही है। सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ आएंगी और ये चैप्टर आपका सबसे फेवरेट टॉपिक बन जाएगा अगर आप अच्छे से ध्यान से पढ़ेंगे और टाइम टू टाइम नोट्स का रिवाइज करते रहेंगे। तो स्टूडेंट, सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं आपकी मॉडर्न Periodic Table से। वैसे तो आप सभी को पता होगा कि जो ग्रुप नंबर वन और टू होता है वो कंप्राइजेस होता है आपका एस ब्लॉक से। क्या होता है? एस ब्लॉक से। Group number one and two together are called S block. अगर हम ग्रुप नंबर थर्टीन से एटीन की बात करें तो this is called your P block. ठीक है स्टूडेंट्स, ये ही पढ़ना होता है हमें हमारे पी ब्लॉक में। अगर हम ग्रुप नंबर थ्री से ग्रुप नंबर ट्वेल्व की बात करें तो this is your D block.
and this is your F block. तो ये तो हो गई हमारी representation of elements on the basis of blocks. अब स्टूडेंट्स मैं आपको बताऊंगा कि ग्रुप्स कौन-कौन से होते हैं या फिर आपके Periodic Table में मैक्सिमम कितने ग्रुप है। तो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, अगर आपसे पूछा जाए कि maximum number of groups in your periodic table, then it is called 18। अगर आपसे पूछा जाए मैक्सिमम नंबर ऑफ पीरियड, तो period, the maximum number of periods in your modern periodic table is 7। तो स्टूडेंट्स ये भी इम्पोर्टेंट याद करने वाला पॉइंट है, आप इसे नोट डाउन कर लीजिए। एक नंबर के क्वेश्चंस में ये पूछा जा सकता है, तो आप जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि हम नेक्स्ट मूव ऑन कर सके हमारे P-Block Elements पे। वहाँ पर मैं आपको डिटेल में एक एक एलिमेंट का एनालिसिस करके बताऊंगा कि इनके कैरेक्टर्स कैसे हैं या फिर डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ का डिटेल एनालिसिस करूंगा। तो आप जल्दी से पहले स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो स्टूडेंट्स ये है आपके P-ब्लॉक के एलिमेंट्स। अगर इन P-ब्लॉक के एलिमेंट्स में से बात करें तो ये होती है आपकी बोरॉन फैमिली। क्या होती है स्टूडेंट्स? ये होती है आपकी बोरॉन फैमिली, ठीक है। ये होती है आपकी कार्बन फैमिली। ये दोनों के दोनों आपको नहीं पढ़ने हैं बिकॉज आप क्लास 11th में पढ़ चुके हैं। ग्रुप नंबर 15 के जो एलिमेंट्स होते हैं उनको कहता है, कहा जाता है नाइट्रोजन फैमिली। ग्रुप नंबर 16 के जो एलिमेंट्स होते हैं उनको कहा जाता है चाल्कोजन्स या फिर ऑक्सीजन फैमिली। ग्रुप नंबर 17 के जो एलिमेंट्स होते हैं उनको कहा जाता है हेलोजेंस, और ग्रुप नंबर 18 के जो एलिमेंट्स होते हैं उनको कहा जाता है नोबल गैसेस। ठीक है स्टूडेंट्स, यहाँ तक आप सभी ने नोट कर लिया होगा। मैं आपको फिर से एक बार लिखवा देता हूँ। ग्रुप नंबर जो 14 होता है उसके एलिमेंट्स को कहा जाता है कार्बन फैमिली, जो कि आपको वैसे नहीं पढ़ना है बट फिर भी आपकी नॉलेज के लिए बेटर है। अगर ग्रुप नंबर 15 की बात करें तो दिस इज नाइट्रोजन फैमिली, ठीक है, या फिर हम इसको पी निक्टोजेंस भी कहते हैं। अगर हम बात करें ग्रुप नंबर 16 की, तो ग्रुप नंबर 16 होता है आपका चाल्कोजन्स। ग्रुप नंबर 17 होता है आपका हेलोजेंस। ग्रुप नंबर 18 होता है आपकी नोबल गैसेस। ठीक है स्टूडेंट्स, ये तो आ-, हो गए आपके हर एक ग्रुप P-ब्लॉक के हर एक ग्रुप का फैमिली नेम। तो आप इसका जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर मैं आपको डिटेल में P-Block Elements के बारे में कुछ और चीज़ें बताऊंगा। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये तो बात हो गई आपके एलिमेंट्स की। अब मैं आपको डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ का कंपैरिजन करवाऊंगा कि क्या टॉप टू बॉटम अगर हम Periodic Table में मूव करते हैं तो क्या चेंजेस आते हैं, या फिर एटॉमिक रेडियस, जैसे कि आपकी एटॉमिक रेडियस है तो अगर हम टॉप टू बॉटम मूव करते हैं ग्रुप में तो एटॉमिक रेडियस पे क्या चेंजेस आते हैं, आयोनाइजेशन एंथैल्पी पे क्या चेंजेस आते हैं, डेंसिटी पे क्या चेंजेस होता है, ये सारी प्रॉपर्टीज़ का एक क्विक रिवीजन देना चाहूँगा। तो स्टूडेंट्स आपको कुछ नहीं करना, आप सिर्फ दो टर्म्स याद कर लीजिए। The first one is The first one is electronegativity and the second one is ionization potential, या फिर इसको हम कह देते हैं आयोनाइजेशन एंथैल्पी। ठीक है स्टूडेंट्स, ये दोनों ऐसी प्रॉपर्टीज़ हैं जिनमें अगर हम टॉप टू बॉटम मूव करते हैं, टॉप टू बॉटम, तो डिक्रीज होती है। क्या होती है स्टूडेंट्स? डिक्रीज होती है। मतलब अगर आप नाइट्रोजन फैमिली की बात कर लें और इसमें आप टॉप टू बॉटम मूव करें तो आपकी Electronegativity डिक्रीज होगी, आपकी आयोनाइजेशन एंथैल्पी डिक्रीज होगी। अगर हम बात करें अदर प्रॉपर्टीज़ की, जैसे कि एटॉमिक रेडियस हो गई, या फिर हो गई आपका Melting Point, या फिर हो गया आपका Boiling Point, या फिर हो गया आपका मेटेलिक कैरेक्टर, या फिर हो गया आपकी डेंसिटी। ये सारी प्रॉपर्टीज़ इंक्रीज करती है टॉप टू बॉटम। क्या करती है students? Top to bottom increase करती है। ये जो दो प्रॉपर्टीज़ है वो आपकी डिक्रीज करती है और बाकी जो सारी प्रॉपर्टीज़ है वो इंक्रीज करती है। तो आप तो कहीं भी क्वेश्चन में देख लीजिए, आपसे Electronegativity या आयोनाइजेशन एंथैल्पी के बारे में तो नहीं पूछा है। अगर वो पूछा है तो टॉप टू बॉटम डिक्रीज होगा, नहीं तो टॉप टू बॉटम इंक्रीज ही होना है। अगर आपको पीरियड्स वाइज पूछा है तो जस्ट उल्टा कर दीजिए, जो आपका ट्रेंड आता है टॉप टू बॉटम का उसका ही अपोजिट ट्रेंड आता है लेफ्ट टू राइट का। अगर हम बात करें इन दोनों के लिए तो अगर लेफ्ट टू राइट आप मूव करोगे तो इंक्रीज होगी Electronegativity भी और आयोनाइजेशन पोटेंशियल भी। अगर आप लेफ्ट टू राइट मूव करते हैं एटॉमिक रेडियस में, Melting Point में, तो आपकी ये सब डिक्रीज होते हैं। क्या होते हैं स्टूडेंट? डिक्रीज। तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ टॉप टू बॉटम का ट्रेंड याद रखना है, लेफ्ट टू राइट का जस्ट अपोजिट कर दीजिएगा, आपके उससे ट्रेंड सारे के सारे आ जाएंगे। तो स्टूडेंट्स ये तो बात हुई जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स और जनरल प्रॉपर्टीज के बारे में। अब हम बात करेंगे एटॉमिक नंबर पे, क्योंकि हमको ये भी याद करना होता है कि कौन सा एलिमेंट कौन से एलिमेंट के आसपास आ रहा है, ताकि हम कंपेयर कर सकें। तो उसके लिए आपको सबसे पहले आप उसका एटॉमिक नंबर, एलिमेंट का एटॉमिक नंबर याद होना चाहिए। तो मैं आपको सिंपल सिंपल सी ट्रिक्स बताऊंगा हर ग्रुप के लिए, उसके एलिमेंट्स को याद, ताकि आप याद रख सके। और सिर्फ एलिमेंट्स को ही नहीं, मैं आपको एटॉमिक नंबर को भी याद करने की ट्रिक्स बताऊंगा, ताकि आप आगे चल के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशंस लिखनी हो आपको तो आप इजीली इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशंस लिख सके। तो स्टूडेंट जल्दी से इसको नोट डाउन कर लीजिए ताकि हम अगले टॉपिक की तरफ मूव ऑन कर सकें, जो कि है हमारा जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशंस वाला।
तो स्टूडेंट्स General Electronic Configuration से पहले मैं आपको एक बार इसके एटॉमिक नंबर याद करवाना चाहूँगा पूरे P-Block Elements के विद ए सिंपल ट्रिक। तो स्टूडेंट्स आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ एक ग्रुप पकड़ना है। जैसे हमने पकड़ लिया ग्रुप नंबर 15, ग्रुप नंबर 15 आपने पकड़ लिया, ठीक है। तो इस ग्रुप नंबर 15 के सारे एलिमेंट्स के एटॉमिक नंबर याद कर लीजिए। नाइट्रोजन आपका आपको याद ही होगा 7, और फॉस्फोरस का भी सभी को याद रहता है 15। फिर के बाद कुछ नहीं करना है। नेक्स्ट आप 15 में, अ, दो बार ऐड कर दीजिए 18 18। 15 में आप एक बार 18 ऐड करते हैं तो आपका आता है 33। एक बार आप वापस से 18 ऐड करते हैं तो आपका आता है 51। देन नेक्स्ट आपको याद रखना है वो है ऐड करना है 32। अगर आप 32 ऐड करते हैं तो आता है 83, और एक बार वापस से 32 ऐड कर देते हैं तो आ जाता है 115। मतलब 7 और 15 तो आपको याद ही है, नाइट्रोजन और फॉस्फोरस। उसके बाद क्या करना है, अठारह, दो बार 18 ऐड करना है और दो बार 32 ऐड करना है, जो भी आएगा वो आपका एटॉमिक नंबर होगा। अगर आपने ये चीज़ याद कर ली, मतलब आपको याद हो गया कि नाइट्रोजन फैमिली के क्या एटॉमिक नंबर है, तो फिर क्या है दोस्तों, अगर आपसे पूछा गया है, ये रही देखिए, ये है आपकी नाइट्रोजन फैमिली। अब आपसे पूछा जाए कि भाई क्लोरीन का कितना एटॉमिक नंबर है, तो आपको पता है कि क्लोरीन थर्ड पीरियड में आता है और फॉस्फोरस वाले पीरियड में आता है, तो फॉस्फोरस का 15 है और इसे 2 ही आ गया है, तो आप इजीली गेस कर सकते हैं कि क्लोरीन का एटॉमिक नंबर क्या होने वाला है। ऐसे आप पूरे Periodic Table के एटॉमिक नंबर बहुत ही इजीली निकाल पाएंगे स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट जल्दी से आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि मैं आपको एक डिटेल में बता सकूं कि कैसे आपको electronic configuration लिखनी होती है और कैसे क्या प्रोसेसेस होते हैं electronic configuration लिखने के लिए। तो आप जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए पहले। तो स्टूडेंट्स electronic configuration लिखने के लिए आपको तीन चीज़ों की ज़रूरत होती है, namely the first one is electronic configurations को लिखने के लिए जो ज़रूरत पड़ती है वो होती है एटॉमिक नंबर। मतलब आपको पता होना चाहिए जिस एटम या जिस, जिस एलिमेंट का आप electronic configuration लिख रहे हैं उसका एटॉमिक नंबर क्या है। तो first requirement for, uh, writing down electronic configuration is atomic number. अभी लास्ट स्लाइड में मैंने आपको सारे P-ब्लॉक के एटॉमिक नंबर्स याद करवा दिए थे, मतलब मैंने आपको सिर्फ नाइट्रोजन फैमिली का याद करवा दिया था और हम रिलेटिवली कंपेयर करके बाकी अदर P-ब्लॉक के एलिमेंट्स के एटॉमिक नंबर निकाल सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट, जो सेकंड जो की फैक्टर होता है और electronic configuration को लिखने में वो होता है आपका कैपेसिटी। कैपेसिटी स्टूडेंट्स फिक्स होती है for S, P, D and F orbital, मतलब मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं आपके S, P, D and F block में, और ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए।
अगर पता नहीं है तो मैं आपको एक बार फिर से नोट डाउन करवा देता हूँ, बिकॉज ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर आपको पता नहीं है तो आप प्लीज़ इसको डार्क लाइन से अच्छे से नोट डाउन कर लीजिए और इसको कभी मत भूलिएगा। S P D and F. अगर एस की बात करें तो एस में सिर्फ दो इलेक्ट्रॉन्स आते हैं, पी में छः आते हैं, डी में दस आते हैं और एफ में फोर्टीन आते हैं। अगर आप फिर भी भूल जाते हैं तो आपको ये तो याद होगा कि एस में दो आते हैं, फोर फोर का एडिशन करते जाइए, आपको पी डी एफ सबका two plus four six, six plus four ten, ten plus four fourteen. तो ऐसे सेकंड जो चीज़ थी कैपेसिटी, वो भी अब आपको आ गई। अब आपको एटॉमिक नंबर भी निकालना आता है, आपको कैपेसिटी भी निकालनी आती है। अब जो थर्ड जो रिक्वायरमेंट होती है वो होती है ऑर्डर ऑफ फिलिंग। तो ऑर्डर ऑफ फिलिंग जो डिसाइड होती है वो डिसाइड होती है आपके ऑफ बाउ प्रिंसिपल से। तो ऑफ बाउ सिद्धांत में ये कहा गया है कि जो ऑर्डर रहता है वो आपकी स्टेबल के अकॉर्डिंग रहने वाला है। मतलब सबसे पहले वन एस टू भरेगा, फिर टू एस टू भरेगा, फिर टू पी सिक्स भरेगा, फिर थ्री एस टू भरेगा, फिर थ्री पी सिक्स भरेगा, फिर फोर एस टू भरेगा। तो ये ऑर्डर रहने वाला है आपका इलेक्ट्रॉन भरने का। तो स्टूडेंट जब भी आपको कोई लंबा चौड़ा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना हो तो आप जल्दी से ये बना लीजिए और एरो से कट कर दीजिए, और फिर आपको एटॉमिक नंबर तो पता है, आपको पता है कि एस में आपको कितने इलेक्ट्रॉन्स भरने हैं, तो आप इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं और इजीली इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन निकाल सकते हैं। अगर हम बात करें इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की, फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें कि आपको नाइट्रोजन, नाइट्रोजन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन निकालना है, तो मैंने आप सभी को बताया था कि नाइट्रोजन का जो एटॉमिक नंबर होता है वो होता है सेवन। तो सेवन इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के लिए सबसे पहले इलेक्ट्रॉन जाएंगे वन एस में, तो होगा one S two, then two S two, उसके बाद जाएंगे टू पी में, तो टू पी थ्री। तो this will the be the electronic configuration for nitrogen element. अगर हम सिंपली सिमिलरली बात करें फॉस्फोरस का, जिसका एटॉमिक नंबर होता है फिफ्टीन, ठीक है स्टूडेंट, तो इसका इलेक्ट्रॉन होगा, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा one S two, two S two, two P six, ठीक है स्टूडेंट, थ्री एस टू और थ्री पी थ्री, ठीक है स्टूडेंट्स। ये हो गया आपका नाइट्रोजन का, ये हो गया आपका फॉस्फोरस का। ऐसे आप, आप किसी भी, किसी भी एलिमेंट का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशंस निकाल सकते हैं अगर आपको उसका एटॉमिक नंबर पता है तो। तो स्टूडेंट्स आप इसको भी जल्दी से नोट डाउन कर लीजिए और हम आगे मूव ऑन कर जाते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पे। तो स्टूडेंट्स जब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। अभी अभी हम बात कर रहे थे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशंस के बारे में, तो आपको क्या लगता है, is it is, is it the same thing? क्या जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ही इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है? जी नहीं students, general, general electronic configuration is a different thing than electronic configuration. अगर हम बात करें वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉन्स की, तो आपके जो वैलेंस शेल इलेक्ट्रॉन्स का जो कॉन्फ़िगरेशन होता है उसे ही जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कहा जाता है, या फिर ऐसा बोला जाए संयोजी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कोई सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कहा जाता है। अगर हम बात करें अगर हम बात करें नाइट्रोजन की, फॉस्फोरस की, आर्सेनिक की, एंटीमनी की और बिस्मथ की, तो अगर हम सबसे पहले हम बात करें टॉप टू बॉटम जो होता है आपका मेटेलिक कैरेक्टर होता है वो इंक्रीज होता है। ये मैंने आपको पहले भी बताया है कि top to bottom metallic character increases, ठीक है। तो आप यहाँ देख भी पा रहे होंगे कि ये दो मेटल्स हैं, देन उसके बाद मेटलर्स यानी कि सब मेटल्स हैं, देन उसके बाद मेटल्स हैं। अगर हम ऑक्यूरेंस की बात करें Group 15 Elements की, तो Group 15 में जो नाइट्रोजन होता है वो गैसियस फॉर्म में पाया जाता है, एन टू की फॉर्म में। बाकी सारे जो अदर एलिमेंट्स हैं वो सॉलिड होते हैं। क्या होते हैं स्टूडेंट? सॉलिड होते हैं। तो नाइट्रोजन गैस होता है इसीलिए कम Boiling Point चाहिए होता है, और बी बी बिस्मथ सॉलिड होता है इसलिए इसका Boiling Point ज़्यादा होता है एज कंपेयर टू नाइट्रोजन। तो स्टूडेंट जल्दी से इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि हम नेक्स्ट टॉपिक पे मूव ऑन कर सकें। अब स्टूडेंट्स मैं कुछ प्रॉपर्टीज़ को वापस से डिस्कस करना चाहूँगा, जैसे कि Electronegativity हो गई। तो Electronegativity क्या होता है students? The ability of of the of an atom to attract the shared pair of electron toward each other, यानी कि जैसे भी कोई बॉन्ड फॉर्मेशन होता है दो एटम्स या दो दो एटम्स के बीच में, तो जो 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 एलिमेंट ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है वो बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स को अपनी साइड पुल कर लेगा, या फिर ये जो कैपेसिटी होती है इलेक्ट्रॉन्स को अपनी साइड पुल करने की, इसी को Electronegativity कहा जाता है। ठीक है स्टूडेंट्स, मैंने आपको पहले भी बताया था कि टॉप टू बॉटम अगर आप मूव करते हैं तो आपकी Electronegativity डिक्रीज होती है। ठीक है स्टूडेंट्स, अगर हम लेफ्ट टू राइट जाएँ, अगर हम लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो आपकी Electronegativity इंक्रीज होती है। ठीक है, ये हो गया स्टूडेंट्स। देखिए आप देख भी पा रहे होंगे, अगर इसमें हम टॉप टू बॉटम मूव कर रहे हैं और आपकी जो Electronegativity है वो डिक्रीज हो रही है। तो स्टूडेंट्स अब आप कहेंगे कि सर क्या हमें ये Electronegativity वैल्यूज़ भी याद करनी है? जी नहीं स्टूडेंट्स, आपको ये सारी याद नहीं करनी है, आपको सिर्फ तीन एलिमेंट्स की Electronegativity वैल्यूज़ याद करनी होती है, नेमली नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और फ्लोरीन। अगर नाइट्रोजन की बात करें तो नाइट्रोजन की जो Electronegativity होती है वो होती है थ्री, ऑक्सीजन की बात करें तो इसकी Electronegativity होती है थ्री पॉइंट फाइव, और अगर आप फ्लोरीन की बात करें तो इसकी Electronegativity होती है फोर। तो स्टूडेंट्स आप इसको नोट डाउन कर लीजिए, ये भी इंपॉर्टेंट रहता है आपकी बोर्ड एग्जाम्स के लिए। तो आप जल्दी से इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि हम नेक्स्ट टॉपिक पे मूव ऑन कर सकें। Electronegativity के बाद मैं डिस्कस करना चाहूँगा boiling point and melting point के बारे में। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि अगर हम टॉप, अगर हम टॉप टू बॉटम मूव करते हैं तो आपका जो Boiling Point होता है वो इंक्रीज करता है। अगर हम Melting Point की बात करें तो अगर हम, अ, टॉप टू बॉटम, अ, मूव करते हैं तो आपका Melting Point भी जनरली इंक्रीज होता है। बट कुछ एक्सेप्शंस भी होते हैं। फॉर एग्जांपल अगर हम नाइट्रोजन फैमिली की बात करें तो नाइट्रोजन से फॉस्फोरस, फॉस्फोरस से आर्सेनिक, यहाँ तक तो बढ़ता है, बट, अ, आर्सेनिक और अगर एंटीमनी का कंपेयर करें तो आर्सेनिक का Boiling Point ज़्यादा, आर्सेनिक का Melting Point ज़्यादा होता है as compare to antimony, uh, then, uh, antimony का ज़्यादा होता है एज कंपेयर टू बिस्मुथ। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर होता क्या है कि due to the F block contraction ये जो आर्सेनिक और एंटीमनी का जो एटॉमिक रेडियस है ये ऑलमोस्ट बराबर हो जाता है, इसीलिए जो, अ, आर्सेनिक है उसका बॉइलिंग, उसका Melting Point ज़्यादा होता है एज कंपेयर टू एंटीमनी। ठीक है स्टूडेंट्स, अगर बात करें हमारी Boiling Point की तो जो Boiling Point होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है वंडरवाल फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शंस के, एच बॉन्डिंग के और पोलैरिटी के। वहीं अगर बात की जाए Melting Point की तो Melting Point डिपेंड करता है सिर्फ और सिर्फ आपकी पैकिंग एफिशिएंसीज पे। किस पर डिपेंड करता है स्टूडेंट? पैकिंग एफिशिएंसीज पे। तो आप इसको भी जल्दी से नोट डाउन कर लीजिए। ठीक है स्टूडेंट्स, आई होप आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो था। मैंने छोटी-छोटी चीज़ें आपकी जो 11th के की कंसेप्ट थे वो आपको क्विकली रिवाइज करवा दिए ताकि आपके जो कंसेप्ट बिल्डिंग है चैप्टर नंबर 7 में उसमें आपको दिक्कत ना हो और आपको बहुत अच्छे से समझ आ पाए। आई होप ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंफॉर्मेटिव रहा होगा, बहुत ही हेल्पफुल रहा होगा। ऐसी ही बहुत और वीडियोज़ के लिए आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और नोट्स और पीडीएफ के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना ना भूलें। Thank you.